नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel DEAR GURUJI पर। जैसा कि दोस्तों आप सभी को पता है कि रोज सुबह साढ़े सात बजे आप सभी की पॉलिटी की जो है थ्योरी की क्लास चलती है, जिसमें जो है आपको जो आपके सिलेबस के हिसाब का जो पॉलिटी के प्रश्न आ सकते हैं उनको ध्यान में रखते हुए आपको पूरे जो है, अ, थ्योरी की क्लास कराई जा रही है। और साथ ही साथ शाम को जो है आठ चालीस पर आप यहाँ दे सकते हैं कि पॉलिटी की एमसीक्यू भी कराई जा रही है। तो ठीक है दोस्तों, ये जो आपकी थ्योरी क्लास है आपको DEAR GURUJI 2.0 पर मिलेगी, जबकि जो आपको थ्योरी क्लास है, सॉरी एमसीक्यू की क्लास है वो आपको DEAR GURUJI आर्यन सर वाले चैनल पर मिलेगी। ठीक है दोस्तों, और साथ ही साथ आप लोग जाके Telegram चैनल को जरूर जो है वहां पर ज्वाइन कर ले, क्योंकि वहां पर आपको जो भी चीजें पढ़ाई जा रही हैं या एमसीक्यू कराए जा रहे हैं उसके फ्री पीडीएफ मिल जाएंगे। और आप जो है कोई भी प्रश्नों को पूछने के लिए इंस्टाग्राम पर DEAR GURUJI जो पेज होगा उसे फॉलो कर लें। चलिए बढ़ते आगे। आज देखिए हमने अभी तक दो पार्ट में संसद करा दिया है। आज संसद का आखिरी पार्ट है जो आज खत्म हो जाएगा, क्योंकि काफी लंबा समय हमें नहीं खींचना होता, इसलिए छोटे-छोटे पार्ट में लाया हुआ हूँ जिससे आपको पढ़ने में भी मजा आए और साथ ही साथ, आ, आप लोग को समझ में भी आए। देखिए साथ ही साथ आप लोगों को पता होगा कि DEAR GURUJI ऐप जो है आपको जो गूगल प्ले स्टोर पर मिलता है वो आप लोग जरूर इंस्टॉल कर लें। और इसके बारे में तो सभी लोग जानते हैं, क्योंकि वहां पर आपको काफ़ी एमसीक्यूज आपको जो है एक बाई करना पड़ेगा जो आपकी पूरी सिलेबस के हिसाब से बनाई गई है। अगर आप उसको बाई करते हैं और उसको सही तरीके से देते हैं तो आपको बहुत ही आसानी से आपकी सरकारी सीट का जो सपना वो साकार हो जाएगा। चलिए हम लोगों ने काफ़ी हद तक कर लिया है। अब देखिए आज की क्लास कहाँ से चालू करनी है। आज की क्लास हम लोग चालू करेंगे कि आज की क्लास हम लोग चालू करने वाले हैं यहाँ से कि धन विधेयक संसद के, आ, यहाँ से हम लोग चालू करते हैं। और जो भी कुछ अगर रिपीट भी होता है तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन हम लोग यहाँ से क्लास को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, चलिए आज का पहला पॉइंट है यहाँ से है कि धन विधेयक संसद के किस सदन में पुनः स्थापित किया जाता है। देखिए क्या होता है, जो धन विधेयक होता है वह राष्ट्रपति के मतलब अप्रूवल के बाद ही लाया जाता है। ठीक है, लेकिन मान लीजिए वो आ गया और स-, सदन से पास हो गया, लेकिन अगर पुनः उसे सदन में भेजना हो तो वो केवल लोकसभा में भेजा जा सकता है। राज्यसभा के पास धन विधेयक को लेकर कोई शक्ति नहीं होती है। इस चीज को आप अच्छे से समझ लीजिएगा। ठीक है, और देखिए धन विधेयक जब राज्य विधानमंडल यानी कि राज्य विधानसभा या विधान परिषद के बारे में बात होती है तो केवल विधानसभा में ही प्रस्तुत किया जा सकता है। इस पॉइंट को भी आप अच्छे से नोट कर लीजिएगा कि जिस तरह से केंद्र में लोकसभा में उसी तरीके से राज्य में विधानसभा में ये चीजें, अ, धन विधेयक प्रस्तुत किया जा सकता है।
बढ़ते अगले पॉइंट की तरफ कि जो बजट की कार्य रूप रेखा किस विभाग के द्वारा तैयार की जाती है। Very very most important point है ये, क्योंकि आपसे पूछ सकता है, ये आपके दोनों में पूछ सकता है, आपसे इकोनॉमिक्स में पूछ सकता है और आपसे जो है पॉलिटी में पूछ सकता है। तो बताइए किस विभाग द्वारा इसकी, यहाँ आप देख रहे होंगे आर्थिक कार्य विभाग। आर्थिक कार्य विभाग जो मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंतर्गत होता है, एक डिपार्टमेंट होती है, उसके द्वारा ये सभी पूरी बजट की तैयारी की जाती है। उसके बाद देखिए यहाँ पर एक कह रहा है कि करों और सरकारी कामकाज के लिए जो संघीय सरकार को प्राप्त होने वाला राजस्व किस निधि में जमा होता है। यहाँ देखिए किस नियामनी की वो संचित निधि है, जो कंसोलिडेशन फंड ऑफ इंडिया है उसी से सभी को, यहाँ तक कि राज्यों को भी पैसा उसी से जाता है। और जो तमाम सारे जो आप देखते होंगे फंड रिलीज किए जाते हैं, जैसे हाई कोर्ट के जज या फिर जो है राष्ट्रपति के लिए, उपराष्ट्रपति के लिए, वो सभी भारत की संचित निधि से ही होते हैं। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, क्योंकि आप भारत की संचित निधि को बहुत ही अच्छे समझ लीजिए। ये जान लीजिए कि आपके पूरे खर्चों का करीब 80% संचित निधि से ही होता है। आर्थिक सर्वेक्षण प्रतिवर्ष संसद में कब प्रस्तुत किया जाता है बताइए। जो आर्थिक सर्वेक्षण आप लोग जानते होंगे, जब भी बजट आता है तो उससे एक दिन पहले जो है आर्थिक सर्वेक्षण जाता है। ये आर्थिक सर्वेक्षण पिछले साल का होता है, जैसे 2020 का अगर बजट आ रहा होता है तो 2019 का आर्थिक सर्वेक्षण आता है, ठीक है। क्यों आता है? क्योंकि इसमें सरकार ये बताती है कि हमने क्या अचीव किया पिछले एक साल में, हमारे बजट के अनुरूप वो कितने हद तक हम उसको हासिल कर सके, ठीक है। और इससे ये बहुत ही ज़रूरी चीज़ है, इससे हर जो टैक्स पेयर है उनको भी पता लगता है कि उनका पैसा किस तरीके से खर्च हो रहा है और साथ ही साथ देश कितना आगे बढ़ रहा है। कोई विधेयक धन विधेयक है अथवा नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? देखिए very very most important point है, आपसे पूछ सकता है, ठीक है, कि कोई विधेयक धन विधेयक है कि नहीं, ये जो है कौन प्रूफ करता है? तो ये प्रूफ करता है लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा, मैंने आपको बताया ना कि लोकसभा के पास ही इसका क्या है अधिकार होता है प्रस्तुत करने का, तो उसी का जो अध्यक्ष होता है उसी के पास ही अधिकार भी होता है कि वह विधेयक धन विधेयक है या नहीं, उसके कहने के बाद वो चीज़ प्रूफ हो जाती है। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप सुप्रीम कोर्ट में अगर आप चाहें तो इसके खिलाफ अर्जी दे सकते हैं, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट इस पर भी निर्णय ले सकता है। यहाँ पर देखिए भारत की संचित निधि से जो अभी मैंने बताया कि धन निकालने के लिए संसद का अनुमोदन अनिवार्य है, यानी कि वोटिंग कराई जाती है। अगर आपको संचित निधि से पैसा जब भी निकालना होता है उससे पहले क्या कराई जाती है, वोटिंग कराई जाती है। अगला प्रश्न है कि लेखानुदान यानी कि वोट ऑन अकाउंट, ठीक है, संघ सरकार को किस प्रकार की अनुमति प्रदान करता है। देखिए वोट ऑन अकाउंट होता है, इसमें यह होता है कि मान लीजिए जैसे पहले ये चलता था, पहले क्या होता था, जैसे हम लोग का बजट आ जाता था मार्च में, ठीक है, मार्च में आता था, तो क्या होता था कि हम लोग को एक महीना या दो महीना के लिए क्या होता था, अंतराल आ जाता था। तो इन दो एक दो महीने में बजट की कमी ना पड़े लोगों के लिए, तो उसके लिए वोट ऑन अकाउंट लाया जाता था कि इस बीच में जो है एक का मतलब एक टेम्परेरी रूप के लिए, ठीक है। मतलब देखिए निश्चित अवधि के लिए क्या रहा, वो एक दो महीने के लिए उसमें लिखा जाता था कि इतनी तारीख से इतनी तारीख के लिए जो भारत की संचित निधि से हम धन यूज करेंगे। लेकिन वोट ऑन अकाउंट क्या है ये मैं बता रहा हूँ कि कुछ समय उसमें ऐसा होता था कि बजट प्रस्तुत करने से लेकर और वास्तविक खर्चा करने की तिथि में कुछ गैप होता था, उस गैप के बीच में जो समय होता था उसमें खर्चा किस तरीके से हो तो उसके लिए एक प्रारूप बनाया जाता था जो वोट ऑन अकाउंट के जरिए संसद में पेश किया जाता था और जिसे पेश कराकर फिर भारत की संचित निधि से पैसा पास किया जाता था। मेरे ख्याल से आप लोग अच्छे समझ गए होंगे कि वोट ऑन अकाउंट क्या है, ये क्या होता है, कैसे होता है। मैंने आपको डिटेल में बता दिया। मैं हर वो चीज़ बता रहा हूँ जो आपकी सिलेबस के लिए ज़रूरी है और जो आपको एक जो है ओवरव्यू भी दे दे, ठीक है। देखिए मैं कोशिश पूरी कर रहा हूँ, बस अब आपके ऊपर डिपेंड करता है आप लोग क्लास को कितनी संजीदा तौर पर ले रहे हैं। कमेंट बॉक्स में अगर बात करेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा, संजीदा तौर पर अगर आप मेरी क्लास लेंगे तो आपको बिल्कुल समझ में आएगा। अगर आप इसकी पीडीएफ ले लेंगे और नहीं अगर समझ में आ रहा है तो एक बार जब इसको ऑफलाइन में दोबारा देखेंगे तो बिल्कुल समझ में आएगा। देखिए यहाँ पर आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट, इसे बहुत ही अच्छे समझिएगा कि साधारण विधेयक और धन विधेयक की तुलना। धन विधेयक क्या होता है, साधारण विधेयक क्या होता है। साधारण विधेयक जैसे कोई भी बिल, धन विधेयक में क्या होता है, इसमें ये सब चीज़ें देखी जाती हैं कि क्या आप कैसे करना है। इसमें बेसिकली जो है पैसे से लेन देन से सारा संबंध होता है। आप साधारण विधेयक में बहुत सी चीज़ें आती हैं, इसमें हर चीज़ आती है, इसलिए आप जान लीजिए कि साधारण विधेयक बहुत बड़ी चीज़ है, धन विधेयक एक छोटी चीज़ है। आप इतना बस दिमाग में रखिए और ज़्यादा डिटेल में ना जाइए। चलिए आप देखिए साधारण विधेयक क्या है। साधारण विधेयक को कहीं भी प्रस्तावित किया जा सकता है, लोकसभा या राज्यसभा कहीं भी प्रस्तावित किया जाता है। लेकिन जो धन विधेयक होता है, अभी मैंने बताया कि केवल लोकसभा में प्रस्तावित या प्रस्तुत किया जा सकता है। इस पॉइंट को आप दिमाग में बैठा लीजिए। उसके बाद इसे मंत्री या गैर सरकारी सदस्य दोनों प्रस्तुत कर सकता है, ठीक है। यानी कि एक प्राइवेट बिल भी होता है और एक जो है जो सरकार द्वारा लाया जाता है वो भी बिल होता है, उसे जो है मंत्री ही प्राय प्रस्तुत करते हैं जो उस विभाग से संबंधित होते हैं। और इसे केवल सरकार के द्वारा लाया जाता है, इसमें प्राइवेट जैसी कोई चीज़ नहीं, इसे केवल सरकार के द्वारा ही प्रस्तुत किया जाता है। इसे सदन में प्रस्तुत करने से पूर्व राष्ट्रपति की अनुमति की आवश्यकता नहीं होती है, लेकिन इसमें जो है राष्ट्रपति की मतलब जो क्या कहते हैं अनुमति की आवश्यकता होती ही है, बिना उनकी अनुमति के ये पेश नहीं किया जा सकता, ठीक है। बढ़ते हैं फिर अगले पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट ये कह रहा है कि राज्यसभा जो है इसे संशोधित या अस्वीकृत कर सकती है, लेकिन यहाँ पर राज्यसभा के पास कोई भी शक्ति नहीं होती। राज्यसभा मान लीजिए केवल एक मूक दर्शक की भांति धन विधेयक पर आ, काम करता है, वो आ गया लोकसभा से पास होकर तो इन्हें बस कुछ ही दिन ज़्यादा लटकाते हैं लटकाते हैं, वरना फिर से पास करके आगे भेज देते हैं, ठीक है।
फिर अगला पॉइंट है कि इसे राज्यसभा में अधिकतम छह माह के लिए रोक सकता है। देखिए अगर कोई भी बिल अगर राज्यसभा में आ रहा है जो साधारण विधेयक है, अगर छह महीना से ज़्यादा जो है रुक जाता है तो वो अपने आप ऑटोमेटिकली जो है लोकसभा में चला जाता है, ठीक है। मतलब छह माह से ज़्यादा राज्यसभा के पास हिम्मत नहीं होती कि उसे रोक सके। लेकिन धन विधेयक के लिए बहुत ही कम समय, मतलब मात्र चौदह दिन। यहाँ देखिए मात्र चौदह दिन बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे आप स्टार मार्क कर दे रहा हूँ मैं, इसे आप नोट कर लीजिए कि धन विधेयक के स्थिति में केवल चौदह दिन का ही समय होता है राज्यसभा के पास कि वो इसे रोक सकते हैं, ठीक है। जबकि अन्य समान विधेयक में छह माह तक के लिए रोक सकते हैं। इसे देखिए फिर धन साधारण विधेयक में है कि राज्यसभा में भेजने के लिए लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा प्रमाणित किए जाने की आवश्यकता नहीं होती, मतलब आप भेज सकती है, इसमें अध्यक्ष लोकसभा के अध्यक्ष की प्रमाणिकता की आवश्यकता नहीं होती, लेकिन आपको पहले ही पता है कि लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा ही धन विधेयक के रूप में प्रमाणित किया जाता है, यानी कि यहाँ पर पूरा जो है हैंड ओवर लोकसभा अध्यक्ष को दे दिया जाता है। उसका दोनों सदनों में अगर असहमति हो तो संयुक्त सेशन बुलाया जाता है और वो जो है राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के लिए भेजा जाता है अगर पारित हो जाता है। लेकिन यहाँ क्या होता है, यहाँ अगर असहमति का कोई अवसर ही नहीं होता। क्यों नहीं होता? क्योंकि इसमें संयुक्त बैठक का कोई प्रावधान नहीं है और इसे केवल लोकसभा में पारित होने के बाद राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के लिए भेजा जाता है। आप समझ गए, मतलब यहाँ दोनों सदनों से पारित होना जरूरी है, लेकिन यहाँ पर अगर केवल लोकसभा से ही पारित हो गया तो इसे जो है राष्ट्रपति के पास भेज दिया जाता है। यहाँ देखिए अगर यह विधेयक लोकसभा में अस्वीकृत होने पर सरकार को त्यागपत्र देना पड़ सकता है। इसमें यह माना जाता है कि आपको बिल पास कराने के लिए कुछ फिक्स मेजोरिटी की जरूरत होती है, वो मेजोरिटी से ही आपकी गवर्नमेंट चलती है। लेकिन अगर आप वो बिल नहीं पास करा पा रहे हैं, इसका मतलब साफ है कि आपके पास मेजोरिटी नहीं है। जब आपके पास मेजोरिटी नहीं है तो आप सरकार में रहने लायक नहीं रहते, ऐसा संविधान में लिखा गया है। लेकिन धन विधेयक में ऐसा कोई बात नहीं आता। अगर यह अस्वीकृत हो जाता है, अस्वीकृत, तो सरकार को त्यागपत्र देना पड़ता है। देखिए दोनों में जो है, इसमें देना पड़ सकता है, इसमें देना पड़ता है, यहाँ दोनों में अंतर समझिएगा, इसमें सकता है, इसमें मे बी वाली बात है कि ऐसा हो सकता है, लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर देना पड़ता ही है। यहाँ पर आपको जो अगर अस्वीकृत हो गया तो आपको देना ही पड़ जाएगा। उसका आखिरी पॉइंट है जो आपको समझना है, नौ पॉइंट अभी मैं फिर से रिवीजन करा दूंगा जल्दी जल्दी में, कि इसे राष्ट्रपति द्वारा स्वीकृत अस्वीकृत किया जा सकता है और पुनर्विचार के लिए भेजा सकता है, लेकिन इसे राष्ट्रपति द्वारा स्वीकृत अस्वीकृत किया जा सकता है परंतु पुनर्विचार के लिए नहीं लौटाया जा सकता। माने ये पुनर्विचार किया जा सकता है, इस पर पुनर्विचार नहीं कर सकता। और ये देखिए धन विधेयक एवं संविधान संशोधन विधेयक के संबंध में दोनों सदनों की संयुक्त बैठक नहीं बुलाई जा सकती। Very very most important point है। इसका कहने का मतलब अगर कोई संशोधन करना हो या धन विधेयक से कोई संबंधित बात हो तो उसके लिए जो है संयुक्त बैठक नहीं बुलाई जा सकती, ठीक है। इसलिए आप लोग इस पॉइंट को बहुत ही अच्छे से नोट कर लें क्योंकि very very most important point है ये।
अब बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट ये है, बहुत ही अब बस ज़्यादा क्लास आपकी नहीं है क्योंकि वैसे ही यार तीसरा वीडियो है संसद में, तो मैं नहीं चाहता बहुत ही बड़ा वीडियो हो जाए, ठीक है। और लेकिन ये जितने संसद थोड़ा बड़ा है, लेकिन क्यों संसद से आप में प्रश्न भी बहुत आते हैं, ठीक है, इसलिए संसद को पढ़ाना जरूरी भी है पूरी तरीके से। इसमें ये अगला पॉइंट ये कह रहा है कि जो एस्टीमेट कमेटी हो, जिसे प्राकलन कमेटी होती है, वो किस सदस्य सदन के सदस्यों से गठित की जाती है, तो इसमें केवल लोकसभा के सदस्य ही होते हैं। प्राकलन समिति एक एस्टीमेट कमेटी होती है जो बेसिकली लोकसभा के सदस्यों द्वारा ही बनाई जाती है और यह एस्टिमेशन ही करती है, ठीक है। एस्टिमेशन आप लोग समझते हैं ना, किसी चीज़ का आकलन करना कि क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है। बेसिकली ये बजट की चीज़ों से ही ज़्यादातर अपने आप को संबंध रखती हैं। अब कोई भी कानूनी विधेयक संसद के किस सदन में प्रस्तुत किया जा सकता है? देखिए, अगर वो लीगल बिल है तो किसी भी राज्यसभा या लोकसभा किसी में भी आप उसे प्रस्तुत कर सकते हैं, ठीक है। इसमें यहाँ पर ऐसी कोई शर्त नहीं है, क्योंकि दो राज्यसभा से होकर लोकसभा में जाती है तब भी जाए कि वो राष्ट्रपति के पास जाएगी, या वो लोकसभा में पास होकर फिर राज्यसभा में पास होकर फिर राष्ट्रपति के पास जा सकती है। तो इसमें कोई फिक्स क्रम नहीं है, ठीक है। लेकिन सामान्यतः देखा जाता है कि वो पहले लोकसभा में ही आता है सामान्यतः, लेकिन ऐसा कोई रूल नहीं है कि जरूरी नहीं है कि सामान्यतः के अर्थात मतलब पहले लोकसभा में ही आए, ठीक है। इस चीज़ को दिमाग में बहुत ही अच्छे से बैठा लीजिए। देखिए, ये सब बातें जो मैं बोलता हूँ थोड़ा सा लंबा, इसका फ़ायदा ये होता है जब आप इन सब बातों को समझे रहते हैं तो आप जब प्रश्न अपने सामने देखते हैं तो ये सब बातें आपके दिमाग में अगर सही से बैठ के पढ़ते हैं तो क्लिक कर जाती हैं, तो आपको ऑप्शन अपने से अपने आप सही चीज़ पता लग जाता है। इसलिए मैं थोड़ा सा एलिबोरेट करता रहता हूँ हर पॉइंट के साथ। देखिए, भारतीय संसद के दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक होती है वो साधारण विधेयक और वित्त विधेयक दोनों के संबंध में हो सकती है। देखिए, एक फाइनेंस बिल होता है, ठीक है, और एक मनी बिल होता है। तो मनी बिल और फाइनेंस बिल बहुत ही अलग चीज़ है, ठीक है। दोनों को बहुत डिटेल में पढ़ने की जरूरत नहीं है, बस ये आप जान लीजिए कि जो फाइनेंस बिल होता है, मनी बिल, वो दोनों डिफरेंस है। और संयुक्त बैठक जो है कि साधारण विधेयक और फाइनेंस बिल की स्थिति में ही बुलाई जा सकती है। ये भी very very most important point है। एक वो कब बुलाई जा सकती है, एक ये कब नहीं बुलाई जा सकती, दोनों पॉइंट को आप अच्छे से समझ लें। उसका संसद के दोनों सदनों के बीच कितना अंतराल होना चाहिए, देखिए एमसीक्यूज में ऐसे प्रश्न आ रहे हैं और काफ़ी लोग गलत भी कर रहे हैं, ठीक है। उसमें से मैं देख रहा हूँ बहुत ही कम लोग सही कर पा रहे हैं, तो आप लोग ये क्लास सही से लीजिए, फिर वहाँ जवाब दीजिए, आपके बहुत अच्छे से सही भी होंगे। कितना महीने का ज़्यादा, छः महीने ज़्यादा का दो सत्रों के बीच में गैप नहीं होना चाहिए, यानी कि अगर आपने एक बैठक आज की है तो दूसरी बैठक आपको छः महीने के अंतराल पर कर लेना है। वो छः महीने के अंदर हो, ऐसा नहीं है आज जैसे इक्कीस तारीख को तो छः महीना माने बीस तारीख को उसके, तो ये छः महीना के अंदर तभी होगा ना।
आकस्मिक निधि, देखिए हमारे यहाँ तीन प्रकार की निधि होती है, कॉन्टिजेंसी फंड होता है, कंसोलिडेशन फंड होता है, एक और फंड होता है, ठीक है, अभी मुझे याद नहीं आ रहा है। वो तीन प्रकार के फंड होते हैं, ठीक है। उसमें से जो राष्ट्रपति कैसे व्यय कर सकता है बिना संसदीय स्वीकृति के, ये ऐसा फंड होता है जो आकस्मिक निधि के लिए बना ही होता है। मतलब इसमें तब होता है कि जैसे बहुत ही बड़ी जरूरत पड़ गई है सरकार को किसी चीज में पैसा देने के लिए, और जो है वो इसमें पैसा ऑलरेडी होता है आकस्मिक निधि में, हर बजट में जो है आकस्मिक निधि के लिए कुछ पैसा अलग से रखा भी जाता है, ठीक है। तो इसमें पैसा निकालने की जरूरत पड़ सकती है, तो हमें जरूरत नहीं। इसे कंसोलिडेशन फंड में क्या हमें संसद की सदन की जो है स्वीकृति की जरूरत पड़ती है, लेकिन यहाँ हमें कोई स्वीकृति की जरूरत नहीं है। यहाँ राष्ट्रपति साइन कर देगा तो अपने आप उस फंड से पैसा निकल जाएगा, ठीक है। इस चीज को आप समझ जाइए। देखिए लोकसभा में जो विधेयक पर आम बहस होता है वो किस वाचन में होता है, तो द्वितीय वाचन में। द्वितीय वाचन का मतलब क्या है? द्वितीय वाचन का मतलब है कि दोनों भाषाओं में यहाँ पर जो है हम उस पर बहस कर सकते हैं, ठीक है। वहाँ पर इंग्लिश में भी होता है, वहाँ पर हिंदी में भी होता है, ठीक है। आप देखेंगे तो क्योंकि और कोई भाषा होती है तो वो आ, किस सभी के समझ में नहीं आती, इस चीज़ को आप ध्यान में रखिएगा। कटौती प्रस्ताव, देखिए कट मोशन होता है, कट मोशन का प्रस्ताव जो होता है उसे किस नाम से जाना जाता है, उसे नामा जा, जाना जाता है समापन प्रस्ताव, क्लोजर मोशन। कट मोशन क्या होता है, इसमें बेसिकली ये जो विपक्ष द्वारा ज्यादातर लाया जाता है, इसके लाए जाने का रीजन ये होता है कि इसमें सरकार को नीचा दिखाना होता है। नीचे का मतलब है कि सरकार जब बजट लाती है तो कट मोशन लाके इसे यह प्रूफ करना चाहती है, जो क्या नाम है विपक्ष है, कि सरकार जो है पूरी तरीके से मेजोरिटी में नहीं है और उसके जो बजट लाया वो सही नहीं है। ऐसे तमाम चीज़ों का जो है एक अपना दिखावा करने के लिए ऐसे मोशन लाती है। अगर ये पास हो जाता है तो सरकार की बहुत भद्दगी भी होती है और ऐसा माना जाता है कि वो बहुमत में नहीं है। इस चीज़ को भी आप समझ लें। यदि कोई धन विधेयक लोकसभा द्वारा स्वीकृत कर दिया जाए तो राज्यसभा इसे कितने से, अभी मैंने आपको दोनों के अंतर बताया कि चौदह दिन से ज्यादा राज्यसभा धन विधेयक को अपने पास नहीं रख सकता। चौदह दिन बाद वो अपने आप जो है राष्ट्रपति के साइन के लिए वापस चला जाता है, ठीक है। या तो फिर इस चौदह दिन के अंदर अगर राज्यसभा कोई बताता है कि आप इसमें सुधार कर दीजिए, वो अगर लोकसभा इसमें सुधार कर देता है तो सही है, अगर नहीं करता है तो इसमें राज्यसभा ये नहीं कह सकता कि आपको करना चाहिए। वो चाहे सुधार करके भेजे या ना भेजे, लेकिन इसके बाद जो है वो राष्ट्रपति के पास चला जाता है ज़्यादा से ज़्यादा चौदह दिन तक राज्यसभा में रहने के बाद। अगला प्रश्न है कि अगर वार्षिक जो संघीय बजट है, संघीय बजट माने यूनियन मतलब केंद्र सरकार द्वारा बजट है, वो लोकसभा द्वारा पारित ना हो तो संघीय त्याग पत्र दे देता है। अभी मैंने कहा ना कि जो अगर बजट लाया जा रहा है, अगर वो उस पर वोटिंग कराई जाती है, अगर वोटिंग में वो बजट पास ना हो तो ये माना जाता है कि सरकार के पास मेजोरिटी नहीं है, और मेजोरिटी नहीं है तो वो उस पर जो मंत्री प्रधानमंत्री वो अपने पद पर नहीं बने रह सकते और उनके साथ साथ पूरा मंत्री परिषद भी त्यागपत्र देने की स्थिति में आ जाता है। समझिए आप। देखिए मैं चीज़ों को बार बार रिपीट कर रहा हूँ, इतनी बार बोल रहा हूँ तो मेरे ख्याल से आप लोग हर चीज़ों को समझ रहे होंगे और आपके दिमाग में पूरा व्यू पॉइंट भी बन गया होगा, ठीक है।
अगला प-, पॉइंट ये है कि लोकसभा और राज्यसभा जो संयुक्त अधिवेशन होता है वो कौन अध्यक्ष करता है? लोकसभा अध्यक्ष। इसे मैंने पहले ही बता दिया। और उसका संसद की किस समिति में राज्यसभा का प्रतिनिधित्व नहीं होता? अभी आपने देखा है प्राकलन समिति में केवल लोकसभा का ही जो है सदन, सदन, सदन के सदस्य होते हैं। अभी ये सब पॉइंट ऊपर हो चुका है, इसलिए इन पर जो ज़्यादा मैं ज़्यादा बोल नहीं रहा हूँ, आप लोग पहले ही मैं बता चुका हूँ, इसलिए ये पॉइंट अगर आया तो इसको मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। फिर अंतर्राष्ट्रीय संधियां जो होती हैं वो किसी भाग भार लागू करने के लिए संसद कोई भी कानून बना सकती है बिना किसी राज्य की सहमति के। आज देखिए, आज ही एमसीक्यू में ये प्रश्न मैंने कराया है और लगभग लगभग 99% लोगों ने इसका गलत जवाब दिया था। तो आप जान लीजिए कि जो लोग ये क्लास लेंगे वो कितना जो है अपने आप को तैयार कर लेंगे। देखिए, अगर कोई भी अंतर्राष्ट्रीय संधि होती है तो केंद्र सरकार पूरी तरीके से स्वतंत्र होती है, वो उस पर कानून बना सकती है। उन पर कानून बनाने के लिए उसे किसी राज्य से, अ, सहमति लेने की जरूरत नहीं होती। वो अलग की बात है कि कोई राज्य उसे लागू करता है या नहीं का लागू करता है, वो उसके, अ, ऊपर डिपेंड करता है, क्योंकि हमारे यहाँ पर जो है फेडरलिज्म है, ठीक है। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, अगला, सॉरी, अगले पॉइंट की तरफ। अगला पॉइंट ये कह रहा है कि भारतीय संसद किसके माध्यम से सर-, प्रशासन पर नियंत्रण रखती है? प्रशासन माने एडमिनिस्ट्रेशन पर। तो संसदीय समितियां होती है। देखिए, आप संसदीय समितियों को बारे में जानेंगे जब, तो इसमें होता है कि जितने भी मंत्रालय होते हैं उन मंत्रालयों का अपना एक संसदीय समिति होता है। वो संसदीय जो समितियां होती हैं वो मंत्रालय के कामकाज का एक हिसाब से देखती हैं कि सही तरीके से कामकाज हो रहा है कि नहीं हो रहा है, या कितनी चीज़ें पेंडिंग हैं, उनमें क्या-क्या दिक्कतें आ रही हैं, ठीक है। तो ये सब चीज़ें जो है संसदीय समिति के माध्यम से पूरा एडमिनिस्ट्रेशन का काम किया जाता है। इस चीज़ को आप very very most important point है, ठीक है, इसे नोट कर लीजिए आप लोग कहीं अपने, अ, पॉइंट, अ, जहां आप लोग सभी चीज़ों को नोट कर रहे हैं, जो मैं बार-बार बता रहा हूं। देखिए, ब-, जैसे लोकसभा में पता है आपको 545 हैं, तो राज्यसभा में कितने हैं? 245। लेकिन इनमें से 229 सदस्य राज्यों से, 4 सदस्य संघ राज्यों से तथा 12 मनोनीत होते हैं। आइए, जैसे लोकसभा में पाँच सौ तिरालीस प्लस दो है, पाँच सौ तिरालीस प्लस दो क्या होते हैं? मनोनीत। वैसे यहाँ पर 229 जो है चुनकर आते हैं, 4 जो है केंद्र संघ, संघ राज्य क्षेत्रों से आते हैं, प्लस 12 जो है राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। कुल मिलाकर 245 सदस्य होते हैं। समझ गए? ये पॉइंट आपके दिमाग में अच्छे से आ गया होगा मेरे ख्याल से, मैं ऐसा मान सकता हूं, ठीक है। अगले पॉइंट की बात हो रही है कि सरकार द्वारा लोकसभा अपना बहुमत सिद्ध करने के लिए कौन सा प्रस्ताव रखा जाता है। देखिए, आज ही यही प्रश्न हुआ था, आज इसमें भी बहुत लोगों ने गलत जवाब दिया है। देखिए, बहुत ही अच्छी चीज है। मेरे ख्याल से जिन लोगों ने आज का पॉलिटी का एमसीक्यू क्लास अगर नहीं लिया था, सॉरी कल का, माफ करिएगा, कल के शाम का जो क्लास हुआ था नहीं लिया था, तो वो वो जो लिए थे वो जान रहे होंगे कि क्लास कितनी जरूरी है। जिन लोगों को क्लास जरूरी नहीं लग रही लग रही है उन्होंने कल शाम का एमसीक्यू का क्लास पॉलिटी का नहीं लिया, इस चीज़ को मैं कह सकता हूँ। देखिए, सरकार द्वारा लोकसभा अपना बहुमत सिद्ध करने के लिए विश्वास प्रस्ताव लाया जाता है। जिस तरह से विपक्ष द्वारा अविश्वास प्रस्ताव लाया जाता है, उसी तरीके से सरकार द्वारा विश्वास प्रस्ताव लाया जाता है। उसके बाद अगला पॉइंट ये कह रहा है, बस खत्म ही होने वाला है आपका वीडियो। अगला सॉरी लेक्चर कहना है, वीडियो नहीं, लेक्चर अब खत्म ही होने वाला है कि भारतीय संसद के दोनों सदनों की प्रथम संयुक्त बैठक किस विधेयक पर हुई थी। वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न, ये जो है काफी अच्छे अच्छे एग्जाम्स में पूछे गए हैं। यहाँ तक कि आप मान के चलिए कुछ पीसीएस एग्जाम्स में भी ऐसे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो आप जान के चलिए जो लोग पढ़ेंगे वो कुछ अच्छी तैयारी भी कर सकते हैं। इसका सही जवाब है दहेज उन्मूलन विधेयक पर, ठीक है। दहेज मूल्यन विधेयक पर जो है प्रथम बार संयुक्त बैठक हुई थी। संयुक्त बैठक का मतलब जिसमें राज्यसभा और लोकसभा दोनों सदनों के सदस्य जो है बैठे थे, और वो कब हुआ था? वर्ष 1961 में। इस आपको सन को भी बहुत अच्छे से याद करना है। आप लोक लेखा समिति आप जानते ही हैं क्या होता है लोक लेखा समिति, यानी कि जो पूरा कैग के जरिए, कैग के अंडर में होती है वो समिति होती है, वो अपनी रिपोर्ट किसे प्रस्तुत करती है बताइए? वो लोकसभा अध्यक्ष को अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करती है, ठीक। इस चीज को बहुत ही अच्छे से दिमाग में रख लीजिएगा कि लोक लेखा समिति जो होती है वो अपनी रिपोर्ट लोकसभा अध्यक्ष को ही प्रस्तुत करती है। और संसद में जो लोक लेखा समिति होती है, जिसको मतलब लोक लेखा समिति जो राष्ट्र लोकसभा के अध्यक्ष करती है, उसके अध्यक्ष की नियुक्ति भी लोकसभा के अध्यक्ष द्वारा ही की जाती है। मतलब अध्यक्ष की नियुक्ति एक अध्यक्ष के द्वारा ही की जाती है। इस चीज को आप ऐसे ही करके आप एक दिमाग में अपना पॉइंट ऑफ व्यू बना सकते हैं जिससे आपको दिक्कत ना हो। हर चीज रटने की जरूरत नहीं होती, कुछ चीजें समझनी पड़ती हैं। अगर आप ऐसे ही समझेंगे तो आपको प्रश्न देखते ही उसका जवाब अपने आप दिमाग में सामने आ जाता है, क्योंकि आपके पास चार ऑप्शन भी होते हैं। अगला ये पॉइंट है कि जो संसद या विधानसभा, ठीक है, किसी भी सदस्य की सदस्यता तब समाप्त समझी जाती है जब सदन को सूचित किए बिना लगातार 60 दिनों तक अनुपस्थित रहे। यहाँ लगातार 60 दिनों की बात हो रही है, इस चीज को आप बहुत अच्छे से ध्यान दीजिएगा। ऐसा नहीं है कि आप 60 दिन अगर 5 साल में गायब, नहीं, लगातार 60 दिन, और तब कब? जब सदन चल रहा हो, जब सदन चल रहा हो तब अगर आप 60 दिन के लिए गायब होते हैं तो आपकी जो है सदस्यता समाप्त मानी जाती है। ये दोनों में होता है, चाहे यह लोकसभा हो चाहे यह राज्यसभा हो, ठीक है। अगले पॉइंट की तरफ बढ़ते हैं कि संसद राज्य सूची के किसी विषय पर कानून बना सकती है। ये पॉइंट ये कह रहा है कि जैसे संसद और राज्य का अपना एक अलग अलग जो है सूची है। सूची का मतलब ये है कि सातवीं सूची में जो है दोनों के लिए अलग अलग सूची बनाई गई है, कौन किस सूची के अंतर्गत किन सब्ज-, किन सब्जेक्ट्स पर काम कर सकता है, ठीक है।
लेकिन यहाँ पर ये कह रहा है कि राज्य सूची पर भी केंद्र सरकार बना सकती। कब? अगर राज्यसभा ऐसा संकल्प पारित करती है, मतलब राज्यसभा जो है, राज्यसभा ऐसा माना जाता है कि राज्यों का जो है एक प्रतिनिधित्व करती है। अगर राज्यसभा जो है उस सब्जेक्ट पर लेकर राज्यसभा में ये पॉइंट प्रूव कर दे कि हमें इस पर कानून बनाना चाहिए, तो अगर वो राज्यसभा से पारित हो जाता है तब इस पर जो है जो केंद्र सरकार होती है वो उस पर अपना कानून बनाने के लिए आ, पात्र हो जाती है, अन्यथा वो इसके पात्र नहीं होती है। किसी मंत्री के विरुद्ध विशेषाधिकार प्रस्ताव कब लाया जाता है? देखिए ये भी बहुत वेरी मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जैसे मैंने प्रिविलेज बताया था आपको कि प्रिविलेज जो मोशन होता है वो कब लाया जाता है, जब मंत्री किसी मामले के तथ्यों को रोकता है या तथ्यों का गलत वर्णन देता है। देखिए ये होता है कि मान लीजिए कोई मंत्री सदन में खड़ा होकर अगर झूठ बोल दे, ठीक है, या मान लीजिए जब कोई कामकाज हो रहा हो उसके कामकाज में जबरदस्ती और रोक लगा रहा हो, तब ऐसी स्थिति में जो है उसके खिलाफ विशेषाधिकार यानी कि प्रिविलेज मोशन लाया जाता है। आप समझ गए होंगे कब लाया जाता है और किन परिस्थितियों में लाया जाता है। आप लोग के दिमाग में क्लियर होगा ऐसी उम्मीद है। और सभी लोग यार लाइक तो करते चलो, कम से कम अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दो। जिन लोगों को अगर थोड़ी सी भी बीएड के अलावा किसी भी और एग्जाम्स की तैयारी करनी है उनको भी आप इसे शेयर करिए, वो इसे पढ़ें, उनके एग्जाम्स में बहुत ही काम आने वाला है। मैंने आपसे बार बार बताया है कि पीसीएस और जो है कुछ बड़े अच्छे एग्जाम छोड़ दीजिए, बाकी सब में जो है आपके काम आने वाला है। यहाँ तक कि अगर आप लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, साथ ही साथ किसी अन्य एग्जाम्स की भी, वन डे एग्जाम्स की, तो उसमें आपको ये हेल्पफुल होने वाला है। अगला पॉइंट ये है कि वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में, ठीक है, निर्मित कानून के अनुसार एक नागरिक के वयस्क होने की आयु कितनी है, तो वो है आपकी अट्ठारह वर्ष। देखिए उन्नीस सौ उन्यासी में क्या हुआ था कि आपका शायद इकसठवां संविधान संशोधन आया था, जिसके आने के बाद ये हुआ था कि जो पहले वोट देने की उम्र इक्कीस साल थी वो घटकर अट्ठारह वर्ष हो गई थी। समझ रहे हैं, इस चीज को आप अच्छे से ध्यान दीजिए। कितना संशोधन था, इकसठवां संशोधन था, कब, उन्नीस सौ उन्यासी में, ठीक है। अगला प्रश्न कह रहा है कि ये शून्य काल जो होता है कितने घंटे के लिए होता है, ये एक घंटे के लिए होता है, ठीक है, ये एक घंटे के लिए होता है। Very very most important point है, इसे आप नोट कर लीजिएगा कि जो शून्य काल होता है वो एक घंटे के लिए होता है। जो संसद में स्थगन प्रस्ताव, स्थगन प्रस्ताव क्या होता है कि इसके बाद ये माना जाता है कि आ, कि जो संसद में उस समय कामकाज चल रहा होता है उसे रोक दिया जाता है, यानी कि स्थगित कर दिया जाता है, ठीक है, और उसके जगह पर कुछ जो बहुत ही अति आवश्यक महत्वपूर्ण मुद्दे होते हैं उन्हें उठाने के लिए ऐसा किया जाता है, ठीक है। तो आप लोग जो है समझ गए होंगे कि स्थगन प्रस्ताव के ऐसा नहीं होता कि उससे संसद की प्रक्रिया रुक जाती, संसद की प्रक्रिया नहीं रुकती स्थगन प्रस्ताव से, बल्कि जो है जो काम हो रहा होता वो काम रोक दिया जाता है और जो बहुत ही महत्वपूर्ण विषय होता है उस पर चर्चा संसद में चालू हो जाती है। आप लोग समझ गए होंगे मेरे ख्याल से। अब।
उसके बाद कह रहा है कि भारतीय संसद की संप्रभुता किसके द्वारा प्रबंधित है, तो न्यायिक समीक्षा। देखिए न्यायिक समीक्षा बहुत ही अच्छी चीज है। न्यायिक समीक्षा का मतलब है कि जैसा कोई कानून बन जाए, वो कानून जो है हमारे भारतीय संविधान के अनुसू-, अनुरूप है या नहीं, ये जो है न्यायिक समीक्षा के द्वारा होता है। न्यायिक समीक्षा कौन करता है? Supreme court. सुप्रीम कोर्ट द्वारा ये किया जाता है। हाई कोर्ट भी कर सकती है, जैसे राज्य के द्वारा बनाए गए कानूनों की, अ, दशा में राज्य कानून मतलब विधान वहाँ की हाई कोर्ट करती हैं, उसी तरीके से अगर केंद्र द्वारा है तो वहाँ सुप्रीम कोर्ट करती है। ठीक है, इस चीज़ को आप अच्छे से दिमाग में बैठा लीजिएगा। और संसदीय व्यवस्था में शून्यकाल किस देश की देन है, तो भारत की। ये मैंने जो है आपको बताया हुआ है एमसीक्यूज कराते समय भी और इसी, इसी सीरीज में भी मैंने आपको वीडियोज में बताया हुआ है कि जो ये जो शून्यकाल था ये भारत की देन थी, जो उन्नीस सौ बासठ से भारत में प्रारंभ की गई थी। आज चलते बढ़ते आखिरी चीज की तरफ, जो इस साथ ही साथ अब सदन का पूरा वीडियो भी आपके खत्म होता है यहाँ से। और अब आपको जो है संसद को एक दो बार अगर आप पढ़ लेंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी और सभी प्रकार के प्रश्न आप कर लेंगे। ठीक है, ये कह रहा है कि संसद की कार्रवाई का प्रथम घंटा क्या कहलाता है, मतलब जो सदन चालू होता है ग्यारह बजे से, तो ग्यारह से बारह का बीच का समय जो है आपका प्रश्न काल कहलाता है। ठीक है, प्रथम घंटा माने ग्यारह से बारह का बीच जो है आपका प-, प्रश्न काल कहलाता है। तो दोस्तों मेरे ख्याल से पूरी संसद की जो पूरी ये लेक्चर की सीरीज थी आपको समझ में आई होगी। और जिन लोगों ने अगर ये वीडियो देखा है उसके साथ साथ ये जाके पहले पहला और दूसरा भी देख लें तो वो लोग को पूरा संसद समझ में आ जाएगा। और साथ ही साथ उन कोई भी एग्जाम्स की अगर तैयारी कर रहे होंगे तो उन्हें कोई भी एग्जाम की तैयारी में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि ये मैंने बताया ना, अगर आप लेखपाल की तैयारी अभी से चालू करना चाहते हैं तो ये वीडियो आप ही के लिए, आप ऐसा जान लीजिए। और जो बी एड के पढ़ रहे हैं उनके लिए तो ये वीडियो है ही। ठीक है, चलिए आज की वीडियो को अब मैं यहीं ख़त्म करता हूँ। कल फिर मिलूंगा मैं आपसे एक, कल फिर मिलूंगा मैं आपसे एक अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, बाय बाय।